हेलो गाईज राद राद है आप सभी का स्वागत है श्री बांखे भी हारी के रसोई में आज मैं आपके लिए लिखके आई हूँ इस टफ हालू वो भी अपनी मम्मी के हाथ के है मम्मी मेरी आयू है तो मैंने सोचा क्यों ना मम्मी से खुब बढ़िया सी कोई डिश्वर मात आती हूँ और आप लोगो तो दिखाऊंगी और खुद भी खुब मन भर के खाऊंगी तो कि मम्मी के हाथ में तो जादू होता है सब लोगों को पता ही है तो चलिए आगे देखिए कैसे मेरी मम्मी ने सब तयारिया की है और जो भी होगी चीज में आपको बताती जाओं य इस size के आप लोग ले लीजेगा और इस तरह इस में होल कर लीजेगा यह सारा काम मेरी मम्मी ही कर रही है और शिर्फ आज मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है और इन कच्छे आलू में होल करके एक पानी में डिप खते जाएगा तो आलू आपके काले नहीं पढ़िए और यह ब लेकेल के आज है इसको तोड़ा सा गोल्डन ब्राउन हो जाएना तब स्कोम आल करना है अब ऑभ स्सक्व अब्यूक्प 220 अब इसको निकाल लिया है बेहरी है रहत Ice कराई में हमने इस थुड़ा सा जाम साल तarbeit तेल डाला आसमें डालिये हींग और डाली हमेट इपर से अब इसको चलाईए थोड़ा सा एक सेकंड के लिए और ये बेशन इसमें एड़ कर दीजिए जो पहले से लाल किया था अब इसको धीमी गैस पे हलके हलके चलाईए सारा मिक्स हो जाए नमक एड़ कर दीजिए थोड़ी सी पानी की छीटे डाल दीजे अब फिर इसको अच्छे से चला लीजे इस तरह से दवा दवा के करिएगा उसी कड़ाई का उसकर रहे हैं बार बार और अब इसमें आप आलू डाली तेल में सरसो तेल डाला है उसमें आलू लाल करने के लिए डाल दीए हैं आप लोग जरूर से एक बार इस तरह से सब्जी बना के देखेगा मेरी मम्मी बहुत टे लेसन की क्वाइंटिटी आप लोग देख लीजिए हम लोग ज्यादा खाते हैं जिनको नहीं पसंद हो नहीं भी डाले तबी भी चलेगा और यह पांच प्याज डाल रहे हैं इसमें अपनी सब्जी के साफ से आप लोग मसाला त्यार कर लीजिएगा और कुछ गरम मसाला है और आलू यहां लाल हो चुके हैं खड़े गरम मसाले में हरी लाइची ले लिजेगा तीन एक बड़ी लाइची लॉंग उकाली मिर्च बस इतना सा कूट के डालना है और यह अलो निकाल लिए हैं और यह बेसन हैं जिसमें गरम तेल डाल रही है मम्मी जो बेसन लाल किया जगना उसी में और इसको हाँ से मिला रही है विल्कुल गरम यह आप लोग हाँ से मत मिलाएगा थोड़ा से ठंडा हो जाए तभी यह तो सब को पता है तो चलिए इसमें पानी नहीं एक करना है इसी तेल से ही इसको मिक्स करना है और आलू में बरना है आलू देखिए कितन थोड़ा सा फट गया है ध्यान रखिएगा आप लोग चीलते समय इस तरह से भरना है यह देखिए किस तरह से भरना एक बार आप लोग देख लीजिए ऐसे करिए और अपनी छोटी वाली उंगली से इसको अंदर कर दीजिए या आपके पास जो हो पैंसिल बगरा हो आप उस और अब इसमें जाएगी हल्दी जो पानी में भीगो के डालनी होती है जो हमेशा मैं अपनी हर वीडियो में आप लोग को बताती हूं इससे हल्दी का रंग भी अच्छा आता है और हल्दी भी नहीं जलती है तो इस तरह से आप लोग हल्दी भीगो के ही डाला करिए और य और घर की कुटीवी मिर्च यह सब भी इसमें अभी जाएंगे कैमरा थोड़ा फूल हो गया था इसलिए दूसरे से बना रही हूं इसलिए इसका थोगा सा कलर चेंज हो गया है वीडियो का इसका मतलब यह नहीं है कि सब्जी देखने में अच्छी नहीं लग रही है तो मेरी मम्मी से मिली है यह मेरी मम्मी है मेरी मम्मी बहुत अच्छी है सबकी मम्मी अच्छी होती है सबको अपनी मम्मी उसे बहुत प्यार होता है मेरी मम्मी के हाथ में तो सच में जाज़ू है दूर दूर तक मेरी मम्मी के हाथ का खाना फेमस है तो मैंने सोचा आप लोग और एड़ किया पहले तो बेसर में डाला था अब यह इसकी ग्रेवी में मिक्स कर रहे है कैमेरा थोड़ा सा चेंज हो गया है फ्लीज आप लोग सब्जी के कलार पर मत जाना सब्जी बहुत टेस्टी बनेगी और यह आलू डाल दिये हैं प्याज बिन चुका है भगवान ने भी न हम सबकी मम्मियों के हाथ में जादू डाल दिया है मम्मी कुछ भी बनाती है तो ऐसा लगता है कि मम्मी ऐसा खाना दुनिया में कोई नहीं बना सकता है है ना ऐसा तो अब इसमें जो आलू बचे हुए थे ना वो भी एड़ कर दीजिए और इन आलू को भी लाल कर लिया है जिससे यह अच्छे से गल गए हैं और इसमें अच्छे से मिक्स भी हो जाएंगे सब्जी में इसको थोड़ा सा कर्चुली से चला लीजिए और फेसमें गरम पान पानी ही डाल रही है मम्मी क्योंकि गरम पानी से आपकी सब्जी जल्दी बन भी जाती है और इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है तो कि कच्छे पानी को बहुत पकाना होता है आपको और सब्जी आपकी बहुत जल्दी बनती है इस तरह से अब इसमें धनिया डाल द मम्मी के हाथों से ही खाऊंगी कि मम्मी के हाथ से खाने में मुझे आज भी बहुत मज़ाता है तो चलिए आप लोग बनाईगा इस तरह से आलू और बताईगा कैसे बने फिर मिलते हैं किसी इसी नई डिश के साथ राधे राधे